नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से नेटवर्क मार्केटिंग के कुछ ऐसी जानकर आपको बताने वाले हैं आप जिस वैक्ति को चाहो इन टिप्स का इस्तिमाल करकर आप उस वैक्ति को अपनी कमपनी के अंदर बहुत आसानी से जोड सकते हो यानि कि हम कुछ गलतिया करते हैं और जिस गलतियों को अगर हम सुधार लें तो हम जिस भी व्यक्ति को चाहें उस व्यक्ति को हमारे product sale भी कर सकते हैं और उस व्यक्ति को हमारी team के अंदर सामिल करकर हम उससे नए member की joining भी करवा सकते हैं जी यहां दोस्तों वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है और आप सभी के लिए काफी ज्यादा फाहिदमन सावित होने वाला है तो आप सभी शयानुरोद है कि आप इस वीडियो को सुरू से लेकिलास तक पुरा जरूर देखेगा विदाउट इसकेप के तो पूरी करनी है तो आपको नेटवर्क मार्केटिंग अपनानी ही पड़ेगी आज नहीं तो कल नहीं तो एक साल के बाद आपको नेटवर्क मार्केटिंग जोइन करने ही पड़ेगी अब बात करते हैं कि नेटवर्क मार्केटिंग हमने जोइन कर लिया तो हम नए मेंबर को join किस परकार से करें हम जिसको प्लान बताएं वो हमारे साथ हमारी company क्यों join करें और किस परकार की गलतियah हम new member की joining के अंदर करते चले जाते हैं अगर हम उन गलतियों को सुधार लें तो हम जिसको चाहें उस वेक्थी को हमारी company के साथ जोड सकते हैं हमरी टेम के अंदर सामिल कर सकते हैं तो सबसे पहली गलत्य हम करते हैं कि हम जिसको भी प्लान बताते हैं उसको प्लान हम चाहे जहां पर भी बताने लग जाते हैं तो यानि कि यह सबसे बड़ी मिश्टेक हम करते हैं प्लान आप जिस भी व्यक्ति को बताओ उस व्यक्ति का focus आपके उपर होना चाहिए और आपका focus i content के साथ सामने वाले person के उपर होना चाहिए यानि कि आप जो भी plan अपना company के बारे में बताओ चाहे आप किसी भी company के साथ काम कर रहे हूँ चाहे आप कोई भी product sale कर रहे हूँ तो आप जिस भी व्यक्ति को जोड़ना चाहो तो उस व्यक्ति को प्लान अपना ऐसी जगह पर बताईए जहां पर वो पूरा का पूरा फोकस आप पर और आपके बताए गए प्लान के उपर कर सके काफी सारी लोग M.A.E. कहीं पर भी रेलवे स्टेशन पर प्लान बताने लग जाते हैं कहीं लोग बस्टेन पर प्लान बताने लग जाते हैं कहीं लोग ऐसी जगह प्लान बताने लग जाते हैं जहां पर सवर्गुल ज़ादा होता है तो आप ऐसी जगार पर अपनी प्लान की जानकारे सामने वाले वैक्ति को मत दीजिए अगर आपको सामने वाले वैक्ति को अपनी टीन के साथ जोईन करना है अगर सामने वाले वैक्ति को अपनी कमपनी के अंदर जोईन कराना है तो आपको plan presentation करने के लिए या तो उसके घर पर जाना चाहिए या फिर उसको अपने घर पर invite करिए जहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको सफलता राप्त मिले दूसरी अगर हम गलते की बात करें दूसरी अगर हम बिलकुल ट्रिक्स की बात करें तो यहाँ पर plan हमें बहुती sort रूप में हमें बताना है यानि कि हमारे plan को हमें लंबा नहीं खीचना बिलकुल sort and sweet जानकारी आपको देनी है यानि कि इस plan को join करने से हमें क्या benefits मिलेगा और कितनी level तक हमें benefits मिलेगा और क्या क्या हम इससे प्राप्त कर सकते इस परकार से sort and sweet जानकारी आपको बतानी है पूरा का पूरा explain आपको नहीं करना अगर आप पूरा plan explain करने के लिए बैठ गए तो सामने वाला बोर होने लग जाएगा और उसको किसी परकार का आपकी बात के अंदर कोई भी interest नहीं रहेगा और बिल्कुल आपको वो output देगा की सोच कर बताती है तो बिल्कुल sort and sweet आपको जानकारी देनी है तीसरे tricks के अगर हम बात करें तो कुछ successful लोगों की जानकारी आपको बिल्कुल एक folder के रूप में आपको रखनी है या फिर आप उसके बीच में कुछ successful लोगों की जानकारी आप बता सकते हो कि पहले ये वेक्ती 10,000 रुपे कमाता था network marketing जोइन करने के बाद में इतनी team develop करने के बाद में आज ये वेक्ती 1,000,000,000,000 दो लाग या फिर 80,000,000,000,000 रुपे कमाने लगा तो इस परकार से कुछ सोट आपको successful लोगों की जानकारी भी आपको देनी होगी जिस से सामने वाला वेक्ती बिलकुल जागरत हो और बिलकुल वो भी जादा से जादा पैसा कमाने की सोचने लगे यानि कि आपको अपने प्लान के साथ साथ कुछ successful लोगों की information भी सामने वाले को जरूर देनी होगी तभी उसका रुज़ान आपकी तरफ बढ़ेगा और वो आपके साथ काम करने के लिए तयार भी होगा और अगर हम चोथे importance points की बात करें, चोथे tricks की बात करें तो argument आपको बताने लग जाता है कुछ argument आपसे करने लगता कि नहीं नहीं यार ऐसा कोई भी यहाँ पर अमीर नहीं बनता है इस company में काफी सारी company ऐसी होती हैं जो कि लोगों को पैसा लेकर रफू चक्कर हो जाती है तो यहाँ पर आपको सामने वाले वैक्ति से किशी परकार का कोई भी argument नहीं करना सामने वाला वैक्ति बोले कि हाँ साब भाग जाती है company आप भी बोले कि हाँ भाग भी सकती है और भागती भी हैं लेकिन ऐसा नहीं होगा आपको उसको विश्वास दिलाना होगा कि सभी कमपनिया एक जैसे नहीं होती है इस कमपनिय में अगर आप काम करोगे तो आउटपुट आपको ऐसा मिलेगा इतनी जल्दी मिलेगा और इतनी टीम डवलप करने के बाद में आपको इतने पैसे की प्राप्ती होने वाली है यानि कि आपको किसी परकार का उस व्यक्ति से लाउडली बात नहीं करनी किसी परकार से उस व्यक्ति के साथ आपको आर्गुमेंट नहीं करना अगर आपने आर्गुमेंट करना स्टार्ट कर दिया तो वो वेक्ति कभी भी आपके साथ जोईन नहीं होगा और अगर आपने उसकी बात को importance दी तो definite वो वेक्ति आपके साथ होगा जोईन होगा आपके साथ आपकी company के साथ आपकी team के साथ वो जोईन होगा और अपने team भी बहुत तेजी से develop करेगा तो उस व्यक्ति के साथ आपको argument नहीं करना और पांचवा points के अगर हम बात करें तो पांचवा points है कि अपना plan start करने से पहले ध्यान दीजेगा बहुती ज़्यादा important बात है कि आप अपना plan start करने से पहले सामने वाले व्यक्ति को बताने से पहले आप जादा समय उसको अपना दोस्त बनाने में दीजिए यानि कि आप उसको इस परकार से घुल मिल जाए उस व्यक्ति के साथ कि वो आपका एक दोस्त बन जाए और आप उसके बहुती अच्छे दोस्त बन जाओ और जिस परकार से दोस्त एक दूसरे से अपनी बाते शेयर करते हैं बिल्कुल वो भी ऐसा महसूस करें कि हाँ आप उसके सचे दोस्त हो और बिल्कुल आप एक दोस्त की नाती आप उसका भला करना चाहते हो और इस परकार से उसको ऐसी फिलिंग आपको दिलानी है अपने प्लान बताने से पहले तो अगर आप जादा समय अगर उसको दोस्त मनाने में दोगे और फिर उसके सामने प्लान बताओगे तो definite वो आपके साथ जोईन होगा आपकी कंपनी को जोईन करेगा और आपकी टीम के अंदर वो तुरंती सामिल हो जाएगा जियां दोस्तों और अगले चठे पॉइंट्स के अगर हम बात करें तो चठा पॉइंट्स है कि अगर आप प्लान बताने के लिए जाओ तो आप अपने साथ कुछ सौट डेमो पीज जरूर लेकर जाओ यानि कि आप कुछ सौट चोटे डेमो पीज जरूर लेकर जाओ कि उससे आप अपनी कंपनी की जानकारी सामने वाले व्यक्ति को बता सको और डेमो पीज अगर आप लेकर जाते हो तो उसमें आपको सामने वाले व्यक्ति को जोइन कराने में बहुती जादा सुईदा मिले और उनको देखने के बाद में वह व्यक्ति तुरंत ही आपके साथ जोईंग होता चला जाएगा और अगर हम साथवे पॉइंट्स के अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा में भूमी का हमारा वही निभाता है यानि कि समय का आप बिलकुल ध्यान रखिए हमारी समय अवध यानि कि जो भी व्यक्ति को आप प्लान बताने के लिए जाओ आपको सामने वाले व्यक्ति को 30 या 40 मिनट से ज़्यादा समय नहीं देना आप समय का ध्यान रखते हुए बिलकुल 30 या 40 मिनट होने के बाद में आप उस व्यक्ति को एक सिंगल मिनट से भी ज़्यादा समय मत दिजे आप बिल्कुल कोई न कोई बहाना बनाईए अगर आप फिरी हैं तो भी आप समय मत दिजे और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो भी आप 30 या 40 मिनट से ज्यादा आप उसको समय मत दिजे जितना ज्यादा समय आप उसको दोगे उतना ही वो आपके साथ जॉइन न अंदर वहां से निकलते हो और कोई न कोई बहाना बनाते हो कि मुझे नया प्लान बताना है मुझे दो लोगों को पारसल देने के लिए जाना है या फिर उनको नया जॉइन कराना है तो उस परकार से अगर आप समय रहते हुए बिलकुल वहां से अपना स्थान छोड़ दो आपको एक आफर का आप इस्तेमाल कर सकते हो यानि कि जिस भी वेक्ति को आप जोइन करने के लिए जा रहे हो जिस भी वेक्ति को आप प्लान बताने के लिए जा रहे हो तो आप उस वेक्ति को आफर कर सकते हो कि अगर आप आज हमारी कंपनी के साथ या फिर मेरी टीम के सा जोइन होते हो तो मेरे पास already दो जोइनिंग हैं जो कि आपके जोइन होते ही मैं वो दोनों जोइनिंग आपके नीचे डाउन में जोइन करा दूँगा तो यानि कि आपको उसको कुछ परलोबन देना होगा और फिरी ओफर करकर आप बहुत आसानी से उसको अपने टीम के अं साथ the जोइन हो जाए और कल तक उसको सोचने का भी समय ना मिले और अगर उसको जादा जांकरी चाहीए तो बिलकुल वो आपकी टीम के साथ आपके सीनियर के साथ Zoom Meeting के अंदर जाद से जादा जानकारे बिलकुल कलक कर सकता है तो यह यानि के 7 या 8 पॉंट ऐसे हैं अगर आप इसको आजमाते हो अगर आप इसको अपनाते हो तो बिलकुल definite आप जिसको चाहो उसको अपने company के अंदर अपने team के अंदर सामिल कर सकते हो जियां दोस्तो यही कुछ चोड़ी से इंफोर्मेशन थी सो जाँ आप लोगों के साथ सेर कर लिजाए वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक चैदूर कर देना और हाँ दोस्तों अगर आप हमारी चैनल पे पहली बार आए तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत दो